अगर मिठास हो तो चाय की छोटी सी प्याली भी राजनीति में बड़ा तूफान ला सकती है। मिठास हो तो चाय की प्याली रिश्तों को प्रगाढ़ भी कर सकती है। अगर चाय में मिठास हो तो पिछले पायदान पर खड़ा व्यक्ति अगले पायदान पर आ सकता है। इसी बात को ध्यान में रखकर congress के captain ajay singh yadav इन दिनों यही कर रहे हैं। चाय की मिठास का सीधा राजनीतिक अर्थ ही है राजनीति। पार्टी के अंदर और बाहर के विरोधियों की चुनौतियों के बीच congress ओबीसी विभाग के राष्ट्रीय चेयरमैन captain ajay singh yadav इन दिनों यही कर रहे हैं। वह चाय के बहाने GURGAON LOKSABHA क्षेत्र में अपनी पैठ बढ़ाने में लगे हुए हैं। वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो congress के कप्तान भाजपा के rao inderjit singh से बड़े अंतर से चुनाव हार गए थे, लेकिन हार के बाद कैप्टन चुप नहीं बैठे और कोरोना का संक्रमण काल खत्म होने के बाद gurugram में सक्रियता बढ़ा दी। इसी की बदौलत उनकी फीकी चाय अब कुछ-कुछ मीठी होने लगी है। कुछ-कुछ कह रहा हूं तो अभी कुछ-कुछ। बीते चुनाव के मुकाबले उनके समर्थकों की संख्या निश्चित रूप से बढ़ती हुई दिख रही है, मगर उतनी नहीं जितनी मुकाबले के पहलवान के लिए जरूरी है। अभी कैप्टन को इसमें और मीठा डालना होगा ताकि जिन्हें शुगर नहीं है उन्हें ये मिठास भा सके। कैप्टन यादव की राजनीति पर आगे बात करने से पहले एक छोटा सा निवेदन, mahesh kumar vaid का सादर अभिवादन और चैनल को सब्सक्राइब करने की अपील स्वीकार करें। दोस्तों, अब बात करते हैं कैप्टन के सामने आने वाली चुनौतियों की। कैप्टन के सामने इन पार्टी भी चुनौतियां हैं और पार्टी के बाहर भी। हालांकि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा से उनकी निकटता बढ़ी है, मगर इसकी परीक्षा उस दिन होगी जिस दिन congress के जिला प्रधानों की सूची बाहर आएगी। कैप्टन के मनमाफिक नाम सामने नहीं आए तो उन्हें बिफरते देर नहीं लगेगी। congress के अंदर हुड्डा के ही कुछ चहेते महेंद्रगढ़ के विधायक rao daan singh को GURGAON LOKSABHA से चुनाव लड़वाने की पैरवी कर रहे हैं। दान सिंह का नाम एक रणनीति के तहत लंबे समय से congress के संभावित उम्मीदवार की तरह चलाया जा रहा है। यहां तक कहा जा रहा है कि दान सिंह के समधी भाजपा नेता rao narbir singh भी पार्टी लाइन से हटकर GURGAON LOKSABHA क्षेत्र में उनकी मदद कर देंगे, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि भाजपा में रहकर कोई नेता भीतरघात करने की हिम्मत कर पाएगा। कैप्टन के सामने पार्टी के बाहर भाजपा की चुनौती तो स्पष्ट दिख ही रही है। GURGAON LOKSABHA क्षेत्र के मेव बहुल नूंह जिले की नूंह, फिरोजपुर झिरका और पुन्हाना में congress को किसी तरह की चिंता नहीं है। पिछला प्रदर्शन इसका प्रत्यक्ष गवाह भी रहा है, लेकिन मेवात के नूंह जिले की तीनों विधानसभा सीटों पर मतदाताओं की संख्या अपेक्षाकृत काफ़ी कम है। gurugram जिले की गुड़गांव व बादशाहपुर जैसी दो शहरी विधानसभा सीटें ऐसी है जिन पर आज भी मोदी मैजिक चलता हुआ दिख रहा है, भाजपा का जादू चलता हुआ दिख रहा है। इन दोनों सीटों पर जितने मतदाता हैं वह मेवात की तीनों सीटों से भी काफ़ी अधिक है। अब बात करते हैं GURGAON LOKSABHA क्षेत्र में शामिल gurugram जिले की सोहना व पटौदी और रेवाड़ी जिले की बावल व रेवाड़ी विधानसभा सीटों की। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इन चार सीटों पर congress का प्रदर्शन पिछले प्रदर्शन से सुधरेगा, लेकिन कितना सुधरेगा यह समय बताएगा। अभी भाजपा से संभावित उम्मीदवार के तौर पर केंद्रीय मंत्री rao inderjit singh को ही देखा जा रहा है, लेकिन राजनीति में किसी बात की गारंटी नहीं दी जा सकती। हो सकता है भाजपा राव की बेटी आरती राव के नाम पर सहमति दे या फिर भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट पर भी इस बार किसी यादव को उतार दे। मेरा कहने का मतलब यह है कि भाजपा दो यादव उम्मीदवार उतार कर बड़ा गेम भी कर सकती है। इन परिस्थितियों में देखना यह है कि कैप्टन की चाय congress की राजनीति में और gurugram की राजनीति में कितना उबाल ला पाती है। पिछले सप्ताह कप्तान पार्टी कार्यकर्ताओं के यहाँ तीन जगह चाय पर पहुंचे। इसके अलावा भी कैप्टन बार-बार कार्यकर्ताओं के घर पहुंच रहे हैं। शुक्रवार को भी कैप्टन यादव ने अपने झाड़सा रोड स्थित कार्यालय पर कार्यकर्ताओं को बुलाया, उनकी समस्याएं सुनने के साथ-साथ gurugram की राजनीति पर भी मंत्रणा की। आइए समापन की ओर बढ़ने से पहले यह जान लेते हैं कि GURGAON LOKSABHA में पिछली बार तस्वीर कैसी थी। पिछली बार भाजपा के rao inderjit singh को आठ लाख इक्यासी हजार पाँच सौ छियालीस वोट मिले थे, जबकि congress के कैप्टन यादव को चार लाख पचानवे हजार दो सौ नब्बे वोट मिले थे। अन्य उम्मीदवारों को नाम मात्र के ही वोट मिल पाए थे। आप अपनी स्क्रीन पर उन्हें मिले वोट देख सकते हैं। भाजपा उम्मीदवार के पक्ष में बड़ी बात यह थी कि उन्हें इकसठ दशमलव सत्रह प्रतिशत मत मिले थे, जबकि congress को चौंतीस दशमलव सैंतीस प्रतिशत। यही तस्वीर congress की चिंता बढ़ाने वाली है, क्योंकि वोटों का जिस ढंग से ध्रुवीकरण हुआ था उसे congress रोक नहीं पाई थी। भाजपा ये जानती है कि मेवात में उनके लिए बहुत कुछ नहीं है, लेकिन rao inderjit singh अपने व्यक्तिगत संपर्कों के सहारे मेवात में सेंध लगाने का प्रयास कर रहे हैं। पिछले दिनों नगीना में किया गया सम्मेलन इसी कड़ी का हिस्सा था। चलिए अब निष्कर्ष की ओर बढ़ते हैं। निष्कर्ष यही है कि कैप्टन ने 2019 के मुकाबले चाय के बहाने सक्रिय होकर अपना कुनबा बढ़ाने का काम किया है, मगर वह अभी भाजपा के कुनबे में अधिक सेंध नहीं लगा पाए हैं। कैप्टन को भाजपा की चुनौती स्वीकार करने के लिए गुड़गांव और बादशाहपुर का गणित हल करना होगा। यहाँ की चाय में और चीनी डालनी होगी। धन्यवाद।